नमस्कार, स्वागत है। आप देख रहे हैं Doctor Saheb, मैं हूं विजय कृष्ण और आज हमारे साथ मौजूद हैं Dr Rajesh Sinha. Doctor Saheb IGIMS में Indira Gandhi Institute of Medical Science में चर्म एवं रति रोग विभाग में एचओडी हैं। तो Doctor Saheb से आज चर्म रोग के संबंध में जानकारी लेंगे। Doctor Saheb बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
हाँ Doctor Saheb, ये इन दिनों जो सुंदरता को लेके बहस छिड़ी रहती है, हमारा Skin Oily है, आपका Skin ड्राई है, तो और तरह तरह के मार्केट में क्रीम भी आ गए हैं, Dry Skin के लिए अलग लोशन है, अलग क्रीम है, इस ऑयली के लिए अलग है। तो ये ड्राई क्यों होता है? ये खान पान से होता है या हेरिडिटरी है ये? तो इसके क्या लक्षण होते हैं, ये होते क्यों? किसी को Dry Skin हो गया, किसी को Oily Skin हो गया, तो इसके पहले भी इसके बारे में विस्तार से बताएं, ये होता क्यों है?
तो सबसे पहले तो आपको यह समझना है कि Skin हमारा जो शरीर का है सो ऊपरी सतह है, एक प्रोटेक्टिव लेयर है। तो यह इसका मुख्य काम काम जो है शरीर का बचाव करना और वातावरण में जो हानिकारक पदार्थ हैं उसको अंदर जाने से रोकना है। तो उस हिसाब से Skin का फंक्शन है और Skin का डिफरेंट वैरायटी में बांटा गया है। उसमें मेन जो दो वैरायटी है वो Dry Skin और Oily Skin. जैसे आम लोग भी कहते हैं कि हमारा Skin ड्राई रहता है या कहते हैं कि Oily रहता है, तो ये एक जेनेटिकली डिटरमाइंड होता है। कुछ लोगों का Skin थोड़ा ज़्यादा ड्राई रहता है, कुछ लोगों का ज़्यादा Oily रहता है, कुछ लोगों का नॉर्मल में आता है। तो अगर ज़्यादा Oily Skin है तो उसमें थोड़ा सा चेहरे पे ऑयलीनेस फील होगा। सुबह में जब चेहरा आप उठेंगे, नहीं धोएंगे तो लगेगा कि हल्का सा चेहरे पे चिपचिपापन है, तो वो हुआ कि हो गया Oily Skin. नॉर्मल Skin में इस तरह का कुछ भी नहीं लगेगा और Dry Skin में लगेगा कि चमड़ा थोड़ा सा ड्राई लग रहा है, हल्का शुष्की टाइप की महसूस होती है। तो ये जो Skin का टाइप है ये जेनेटिकली डिटरमाइंड होता है और इसी के हिसाब से आदमी को अपने कॉस्मेटिक्स को मॉडिफाई करना चाहिए और यूज़ करना चाहिए।
हाँ तो Doctor Saheb, अमूमन देखा गया जो Dry Skin वाले और Oily Skin वाले, एक तो नॉर्मल Skin हुआ, तो ये दोनों अ, मतलब बड़ा अनईजी फील करते हैं और तो एक्सपेरिमेंट करते हैं कॉस्मेटिक्स को लेके। Dry Skin वाले अलग कुछ कर लिया, Oily वाले कुछ ले लिया, तो कॉस्मेटिक्स में एक्सपेरिमेंट और ये खान पान, कुछ लोग खान पान पर भी ध्यान नहीं देते हैं, तो Oily जिसका है उसका और ज़्यादा Oily हो गया, या जो ड्राई है तो और ज़्यादा ड्राई हो गया। तो ये लोग क्या खान पान पे भी क्या करें और कॉस्मेटिक्स का चुनाव कैसे करें ये लोग?
अच्छा, तो इसमें जो है जैसे कि आपने बताया Oily Skin, जैसा कि पहले बताया कि Oily Skin और नॉर्मल Skin ये जनरली जेनेटिकली डिटरमाइंड होता है, तो खान पान से इसका बहुत संबंध नहीं है। लेकिन जैसा नॉर्मल है कि अपना डाइट को हेल्दी रखना चाहिए, ज़्यादा Oily फूड नहीं लेना चाहिए, ये तो करना ही चाहिए क्योंकि Oily फूड जो है वो शरीर के लिए हानिकारक है। फैट ज़्यादा लेंगे तो शरीर को नुकसान होगा, लेकिन ऑयलीनेस में इसका कोई वैसा फ़र्क नहीं पड़ता है चेहरा पे, वो जेनेटिकली डिटरमाइंड होता है। और अगर Oily Skin है तो आप अपने चेहरे को दो बार या तीन बार फेस वॉश से धोएं, क्रीम का प्रयोग कम से कम करें, पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे कि ऑयलीनेस में कम पता चले ऑयलीनेस, और दो से तीन बार दिन में चेहरे को कोई फेस वॉश से धोएं। और जिनका ड्राई स्किन है उन्हें मॉइस्चराइज़र रखना चाहिए, जो नॉर्मल मॉइस्चराइजर्स बाज़ार में भी उपलब्ध हैं और डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से भी यूज़ कर सकते हैं। उन्हें दिन में दो बार मॉइस्चराइज़र का यूज़ करना चाहिए।
Doctor Saheb, इस इस ड्राई और इसके अलावा Oily Skin के अलावा अभी टेंडर एज में इसको किशोर किशोरावस्था एडोलसेंट एज जिसको कहेंगे, उसमें मुहासे की समस्या एक आम समस्या है, पेट कब्ज रहा और मुहासे निकल आए, तो इसके क्या लक्षण है, कैसे इसको डिटेक्ट करेंगे जो मुहासे को आ गया, कैसे क्यों आता है ये?
बिल्कुल, मुहासे जो है काफ़ी कॉमन है और एक जो एज ग्रुप है बारह साल से करीब वही बीस पच्चीस साल तक मुहासे आने का उम्र रहता है और हर किसी को कम या ज़्यादा मुहासे आते हैं। तो अगर मुहासा जो है वो डायग्नोसिस करना तो काफ़ी आसान है, सभी लोग देख के खुद ही बताते हैं कि हमारे चेहरे पे मुहासे हो रहे हैं। तो मुहासे में क्या होता है कि चेहरे पे छोटे छोटे फोड़े फुंसी आकार के आकार के उभरने लगते हैं। तो इसको देख करके बहुत से लोग again over the counter drugs use करते हैं और उसमें आजकल गांव में या फिर जो छोटे कस्बे हैं जिला लेवल पे बहुत सारे क्रीम ऐसे अवेलेबल हैं जो क्लेम करते हैं कि इससे मुहासे ठीक हो जाते हैं और उसमें जो है कि स्टेरॉयड मिला रहता है। तो उसको लगाने से वो क्या होता है कि चमड़ा स्टेरॉयड मुहासे को तो दबा देता है, लेकिन साथ साथ वो स्किन को पतला कर देता है, एट्रोफी कर देता है। तो बाद में वो स्किन काफ़ी दवा से सेंसिटिव हो जाता है, नॉर्मल क्रीम से भी सेंसिटिव हो जाता है सर। और जो चेहरे पे है छोटी छोटी खून की नलियां दिखने लगती हैं, जिसको हम लोग एक एंटिटी ही आजकल इतना ये प्रिवेलेंट हो गया है कि जिसको कि हम लोग स्टेरॉयड डैमेज फेस कहते हैं। तो ये जो होता है स्टेरॉयड डैमेज फेस, इसको प्रिवेलेंट करने के प्रिवेंट करने के लिए इस तरह का क्रीम का इस्तेमाल ना करें और अगर मुहासे हैं तो अपने नज़दीकी चर्म रोग विशेषज्ञ से मिलें और उसका इलाज पूरी तरह से संभव है।
हाँ, तो Doctor Saheb अभी बता रहे थे स्किन के टाइप्स के बारे में। तो नॉर्मल स्किन इन्होंने बताया, उसके बाद ऑयली स्किन बताया और ड्राई स्किन बताया। इन सब चीज़ों का उपचार भी उन्होंने बताया है। इस इन ज़्यादातर इनको इनका कहना है जो जेनेटिकली मॉडिफाई मतलब मतलब जेनेटिक्स के आधार पर ही आता है। और मुहासे के बारे में भी उन्होंने बताया, जो अगर मुहासे असाधारण रूप से हैं तो बाज़ार में उपलब्ध कोई भी दवा को ना ले ले, आप नज़दीकी चर्म रोग विशेषज्ञ के पास जाके मुहासे का इलाज करवाएं। और जिनका ऑयली और ड्राई स्किन है वो अपना जो कॉस्मेटिक्स का चुनाव ध्यान से करें। इस एपिसोड में फिलहाल इतना ही। अगले एपिसोड में आपसे फिर से मुलाकात होगी। यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Doctor Saheb को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें। आप हमें फेसबुक पेज पर भी लाइक्स और कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।